करें और इस नहीं वीडियो में आप सभी का स्वागत है और दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं Poco F1 के नहीं अपडेट के बारे में जो की रोल आउट होना शुरू हो गया है और इसका जो वर्जन है वो है यह है Poco F1 सबसे पहले मैं आपको अपडेट का वर्जन चेक करा देता हूं जो कि मैंने कल ही नाइट में अपडेट किया था देख सकते हैं Android वर्जन है 8.1.0 जो की और यो बेस्ट है security पैच है एक अगस्त का और नीचे आपको दिख रहा है MIUI वर्जन फॉर पोको MIUI ग्लोबल 9.6 और स्टेबल वर्जन है 9.6.22.0 यहां भी चेक करा देता हूं यानि 9.6.22.0 POCO F1 के लिए latest stable update है दोस्तों इसके अंदर क्या-क्या fix हुए है यह मैं आपको बता देता हूं तो दोस्तों सबसे पहले attention पे जाते हैं इसमें दिया गया है कि जो MI roaming app है उसे remove कर दिया गया है वैसे भी वो इंडिया के लिए usable नहीं था तो अच्छा किया उन्होंने remove कर दिय इसे इसके बाद आते हैं system पे तो दोस्तों इसके अंदर सबसे पहला है कि इन्होंने face unlock add किया है कुछ countries के लिए जैसे कि Poland है France है Spain है नेपाल है शीलंका है बंगलादेश है उसके बाद आते हैं optimization पे इसमें दिया गया है कि android security patch जो है वो इसमें दिया गया है और वो है एक अ यानि वो चाहे notch design के कारण वो इसमें set ना हो पा रही हो इस कारण से भी ओक्रेश हो सकती है या फिर कुछ bugs हो उस app के अंदर ही वो भी कारण हो सकता है तो उसे इसमें fix कर दिया गया है अगला fix है virtual buttons से related यानि इसे offset कर दिया गया offset का इसका मतलब होता है कि दोस्तों कि वो च करनों तो click नहीं होना चाहिए तो शायद इससे related कुछ issue इन्होंने solve किया है इसमें ताकि आपको quick response मिले जब आप इन पर click करें उसके बाद दोस्तों आता है कि इन्होंने जो sound of का process था उससे थोड़ा सा simplify कर दिया है यह मुझे clear नहीं है कि यह क्या simplify किया है अगर मैं आपक यहां तक ही अगर यहां पर भी जाते हैं volume पर तो directly हम कर सकते हैं तो ऐसा कोई भी issue मुझे फिलाल नहीं है तो पता नहीं इन्होंने क्या इसे simplify किया है वो Xiaomi के developers ही जानते हैं अब जो अगला fix आता है यह है कि status bar की height है उसको adjust किया गया है तो दोस्तों ऐसा मुझे कोई issue तो लग नहीं रहा है status bar में जो पहले था वैसा ही अभी भी है हो सकता है कुछ इन्होंने internally इसके measurement में change किया हो ताकि जो हमें app की notification आती है वो शायद यहां पर दिख सके क्योंकि यह तीन icon पहले भी दिखते थे और जो आपको यहां watch दिख रही है वो भी पहले यहीं पर दिखत नाम यह किसी पर भी कोई notification आता है तो यहां पर कहीं भी icon show नहीं होता है मुझे इसको नीचे करके ही देखना पड़ता है notification को या फिर उसमें pop-up का option enable कर रखा है तो वो pop-up हो जाएगा या फिर मैं उसे lock screen पर देख सकता हूं जो अगला fix है यह दिया गया है phone के लिए इसमे इसमें fix कर दिया गया है अगला fix जो है यह camera के लिए है इसमें लिखा गया है कि optimize the camera's launching process and image processing तो दोस्तों same line मुझे 9.6.18 के update में भी दिखे दी तो इसका मतलब है कि जब हम camera आपको launch करते हैं तो उसकी speed में कुछ इन्होंने improvement किया है और जो image processing यह फोटो खीशने के बाद जो आपको image मिलती है तो उसके color correction में या फिर जो उसकी quality है उससे related इन्होंने इसमें changes किया है दोस्तों अगला है recorder जिसके अंदर लिखा गया optimize the recording process for the dual mic तो mic एक यहां पे है और एक आपको यहां top पे मिल जाता है तो शायद इसकी quality में इन्होंने कुछ improvement किया है तो दोस्तों यह भी fix इसके अंदर दिये गए है और जो update है काफी अच्छा है battery backup भी मुझे इसमें काफी अच्छा मिल रहा है मैंने जब इस update को manually किया था मुझे OTA नहीं मिला मैंने इसे manually download करके update किया है तो मैंने जब इसे update किया था तो मेरे battery थी 80% पे और इसे करने के बाद जो battery की percentage गिरी है वो काफी कम है तो battery काफी अच्छी है इस update के बाद मैं आपको दिखा देता हूं screen on time अभी तक मुझे मिला है 3 गंटे 24 मिनट 24 सेकंड का और मैं आपको total दिखा देता हूं कि मैंने जब इसे last charge किया था तो आप देख सकते हैं 17 गंटे 32 मिनट 14 सेकंड और मैंने इसे update किया हाला कि मैंने वाइफाई भी यूज किया है इसके बीच में GPS भी यूज किया है और मोबाइल डेटा से ही मैंने डाउनलोड किया था इस update को लगवग 1GB तक उसके बाद का जो part था वो मैंने वाइफाई से डाउनलोड किया था तो दोस्तों ये update जो है काफी अच्छा है और इसे करने के बाद मुझे काफी अच्छा performance मिल रहा है और जो sound है वो भी काफी improve हुआ है यानि phone का sound output है वो भी काफी अच्छा हुआ है जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ जो 6GB में से मुझे अभी खाली RAM मिल रही है वो है 3.9 और जो इसमें RAM खाली रहती है वो रहती है 3.9 से 4.5 के बीच में आपको दिखा देता हूँ कितनी सारी अभी मैंने apps खोल रखी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, तो अभी मैंने total 14 apps खोल रखी है जब भी मैं किसी app पे जाता हूँ, तो वो वहीं पे open होता है जहाँ पे मैंने उसे छोड़ा था तो यानि ये background में app data को काफी अच्छे से save करके रखता है अब मैं आपको थोड़ा सा इसका sound सुना देता हूँ और मैंने अभी यहां से बास options सेलेक्ट कर रखा है तो दोस्तो sound तो काफी अच्छा है इसमें किसी पेकार को कोई इश्यू नहीं है अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इसका camera app जिससे कि आपको पता लग जाए कि इस phone में आपको कैसी camera clarity मिलती है इस update को करने के बाद तो camera app मैंने open कर लिया है और देखा आपने speed काफी अच्छी है कोई इश्यू नहीं है अभी मैं इसे normal mode में ले रहा हूँ यानि AI मैंने enable नहीं कर रखा है देखे shutter speed भी काफी अच्छी है अब मैं जब इसे zoom कर देता हूँ आपके सामने मैंने zoom कर दिया ऐसे full अब देख सकते है clarity यानि detailing काफी अच्छी है और इसका aperture 1.9 है तो इसलिए आपको थोड़ा सा blurring effect भी side में देख रहा है बिना portrait mode के भी और detailing आप देख सकते हैं काफी समस्या नहीं है और color accuracy भी अच्छी है अब AI mode enable कर देते हैं और एक shot लेते हैं देखे shutter speed काफी अच्छी है काफी अच्छी detailing देख रही है इसमें और दोस्तों AI में सिर्फ थोड़ा सा यह होता है कि जो contrast level है थोड़ा सा बढ़ आता है यानि जो आपको normal mode में या फिर manual mode में मि ऐसा नहीं मिल पाता है पर थोड़े सी punchy colors हो जाते हैं जो actual से थोड़ा सा different देखता है तो कुछ लोगों को यह punchy colors अच्छे लगते हैं कुछ को natural colors ही अच्छे लगते हैं तो आप देख सकते हैं detailing में कोई issue नहीं है और color भी काफी अच्छा है अब दोस्तों मैं portrait mode लेता हू जो कि मैं इसको हटाऊंगा और यह perfume की bottle है अभी मैं manual focus नहीं करूँगा normal जो portrait mode open करने के बाद हमें मिलता है उसी में direct मैं shoot करूँगा देखिए shutter speed काफी अच्छी है यह देखिए काफी अच्छा blurring effect है और जो edge detection आप देख रहे हैं काफी अच्छा है देख सकते हैं और detailing हमें बहुत ही अच्छी मिल रही है किसी परकार का कोई issue नहीं है अगर और gold edition लिखा हुआ है काफी clear है और ऊपर भी cap पे आप देख सकते हैं काफी अच्छा focus किया इसने और जो साइड में इसका जो background देख रहा है उसके काफी अच्छा edge detection इसने लिया है यानि edge detection इसमें इंप्रूफ हुआ है और और अच्छी detailing मिल रही है पहले warm tone थोड़ी मिल रही थी पर अब ऐसा कोई issue नहीं है और front में AI mode आपको नहीं मिलता है यह नॉर्मल फोटो मोड है देखिए शटर स्पीड काफी अच्छी है और जैसा कि आपने देखा मैं मूब बंद करने वाला ही था पर मैंने शटर पेस के क्लिक कर दिया और देख सकते हैं वहीं पे इसने image को freeze कर दिया है यानि वहीं पे जमा दिया है आप देख सकते हैं कि की detailing काफी अच्छी है किसी प्रकार का कोई इशू नहीं है कि तो detailing काफी अच्छी दिखर ही दोस्तों किसी प्रकार की कोई दिक्कर नहीं है अब एक portrait mode ले ले लेते हैं फ्रेंट में अगर कि देखे हैं डेटेलिंग आप खुद देख पागहते होंगे की काफी अच्छी डेटेलिंग इसने क्याप्चर की है और यहां से अगर आप देखेंगे क्या है अच्छा आ देखाने को तो नीचे घरधन के पास से हैं तो ऑफிलेंगे पिस है जो है वह नाचुरल बलर है और काफी अच्छा दिख रहा है और एकदम नाचुरल है और आप एज डिटेक्शन खुद नोटिस कर सकते हैं कैसा है और यहां पर देख सकते हैं मैंने कॉलर माइक लगा रहा है उसकी डिटेलिंग काफी इसने कैप्चर की है तो अवर ओल कैमरा जो है काफी अच्छे मिल रहे हैं पहले की तरह वाम टोन नहीं है तो अब आपको पता लग गया होगा कि मिवाई 9.6.22.0 का इस टेपल अपडेट कैसा है और मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको यह अपडेट ओडेट के थू मिल गया है तो बहुत अच्छी बात ह और अगर नहीं मिला है तो घबरानी की जरुवत नहीं है मैं इसका डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ और एक ओटी अपडेट लिंक भी है ध्यान रखेगा कि ओटी अपडेट लिंक सिर्फ और सिर्फ 9.6.14 इस्टेबल अपडेट यूजर के लिए है और जो फुल रोम है वो कोई भी कर सकता है यानि चाहे वो बैटा रोम में हो या फिर इस्टेबल अपडेट के 6.14 में हो 9.6.16 में हो या 9.6.18 में हो या फिर बैटा रोम में हो कोई भी उस फुल रोम को डाउनलोड करके मैनूली अपडेट कर सकता है उमीद करता हूँ कि जो जानकारी आपको मैंने इस वीडियो के मादम से दी वो आपके लिए helpful होगी, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में.